अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, Kuwait से आज की इम्पोर्टेंट खबर है जजीरा फ़्लाइट को लेकर और डोमेस्टिक वर्कर को लेकर, क्योंकि दोस्तों जजीरा फ़्लाइट ने अपनी फ़्लाइटों को 16 जून से ओमान के लिए शुरू करने जा रहा है। साथ ही इस खबर में हम डोमेस्टिक वर्कर को लेकर बात करने वाले हैं जो कि सूडान से और इंडिया से हैं। तो दोस्तों, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बने रहें वीडियो के आखिर तक। यहां आप लोगों को एक खुशखबरी शेयर कर दें। दोस्तों, Kuwait के जजीरा एयरवेज ने ओमान के लिए अपनी फ़्लाइटों को ओपन करने का ऐलान किया है ओमान के सालाला के लिए। बता दें कि ओमान और Kuwait के बीच फ़्लाइटें ओपन हैं। ओमान में जो भी प्रवासी है, भारतीय प्रवासी, और Kuwait आना चाहता है तो वो Kuwait जजीरा फ़्लाइट के ज़रिए आ सकता है, क्योंकि ओमान और Kuwait के बीच जजीरा फ़्लाइट शुरू हो रही हैं। बता दें कि दोस्तों, ये फ़्लाइट 16 जून 2022 से शुरू होने वाली है, यानी कि जो आने वाला महीना है 16 तारीख से शुरू होगी। हर हफ्ते में ओमान और Kuwait के बीच तीन फ़्लाइटों को ओपन किया जाएगा। इंडिया की बात करें तो इंडिया से प्रवासी भी Kuwait में प्रवेश कर सकते हैं। ऐसा ना सोचें कि हम लोग Kuwait में प्रवेश नहीं कर सकते। एंट्री अभी ओपन है। Kuwait एयरपोर्ट भी फुली कैपेसिटी के साथ ओपन हो चुका है। साथ ही आप लोगों को बता दें कि Kuwait में आंकड़ों के मुताबिक बताया गया है कि सबसे ज़्यादा सूडान के डोमेस्टिक वर्कर हैं जो कि खादम वीज़ा पर Kuwait में काम करते हैं। इंडिया, नेपाल, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका इन देशों से इतने नहीं हैं जितने कि सूडान से डोमेस्टिक वर्कर Kuwait में नए वीज़ा पर आए हुए हैं। अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया से भी डोमेस्टिक वर्कर आर्टिकल 20 नंबर वीज़ा पर Kuwait में प्रवेश कर सकते हैं। लेकिन ये क्लियर किया है कि सबसे ज़्यादा जो डोमेस्टिक वर्कर हैं खादिम वीज़ा पर वो सूडान से हैं। तो दोस्तों, ये थी Kuwait से आ रही कुछ लेटेस्ट अपडेट जो मैंने आप तक शेयर करी। दोस्तों, Kuwait की ऐसी ही खबर के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारा नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।